धन्य हो तुम जो दीन हो परमेश्वर का राज्जित तुम्हारा है धन्य हो तुम जो भूखे हो क्योंकि तुम त्रिप्त किये जाओगे धन्य हो तुम जो रोते हो तुम हर्शित होगे धन्य हो तुम जब लोग धिक्कारें नकारें और अपमानित करें और मेरे कारण तुम आनन्दित और मगन होना क्योंकि तुम्हारे लिए स्वर्ग में बड़ा प्रतिफल है उनके पूर्वजों ने भी भविश्व अध्ताओं के साथ ऐसा ही किया सोला सत्रा अठारा उनीस बीस मेरे पास बस इतना ही है क्या मतलब तुम्हारा इतना ही है तुम्हारे पास हाय तुम पर जो अब धनी हो तुमने आराम का जीवन बिता लिया जो धनीना बनना चाहें वो कोई पागल ही होगा हाए तुम पर जो अब हसते हो तुम रोगे और विलाप करोगे अफसोस जब लोग तुम्हारी बड़ाई करें क्योंकि उनके पूर्वजों ने भी जूटे भविश्वक्ताओं के लिए यही किया पर मैं तुम लोगों से कहता हूँ शत्रु उसे प्रेम रखो घ्रिना करने वालों का भाला करो जो श्राब दें उन्हें आशीश दो बुरा करने वालों के लिए प्रार्थना करो तुम्हारे एक गाल पर कोई थपड मारे तो उसकी और दूसरा भी फेर दो कोई तुम्हारा अंगर खा ले तो अपनी कमीज भी उसे दे दो किसी भी मांगने वालों को मना मत करो यदि कोई तुम्हारी वस्तो ले ले तो उसे वापस मत मांगो तुम वही करो जैसा व्यभार तुम दूसरों से चाहते हो यदि तुम अपनों से प्रेम रखने वालों से प्रेम रखते हो तो तुम्हें आशीश क्यों कर मिलेगी पापी भी अपने प्रेम रखने वालों से प्रेम रखते हैं और यदि आखेते हो तो तुम क्यों कर आशीश पाओगे का पी वी ऐसा ही करते हैं वह इसे कैसे चूसकते हैं वह उससे कैसे बात कर सकता है पेशार आप नहीं शत्रूं से प्रेम रखो उनका भला करो उधार दे कर वापसी की आशा न रखो तब तुम्हें बड़ा प्रतिफल मिलेगा तुम परम प्रदान परमेश्वर की संतान ठैरोगे वो दुष्टों और आभार न मानने वालों पर भी क्रिपालू है दयावंत बनो जैसा तुम्हारा परम पिता दयावंत है येश्व हमें बचाएए आरोप मत लगाओ तो तुम पर भी नहीं लगेगा दोश मत लगाओ तो तुम पर भी दोश नहीं लगेगा ख्रमा करो तो तुम्हें भी ख्रमा मिलेगी प्रभू हमें अपने मार्ग पर चलाएं दो तो तुम्हें भी दिया जाएगा जिस नाप से नापोगे उसी से तुम्हारे लिए भी नापा जाएगा अंधा अंधे को मार्ग नहीं दिखा सकता ऐसा करने पर दोनों ही गड़े में गिरेंगे अपने भाई की आग के तिंके को क्यूं देखते हो जबके अपनी ही आग का लठा नहीं देख पाते प्रभू हमारा मार्ग दर्शन करें दढ़ो हमें आपकी आवश्यक्ता है दन्य है वह माता जिन्ने आपको जनम दिया और पाला पर वे कितने धन्य है जो पर मेश्वर का बचन सुनते और मानते मैं इस व्यक्ति को जानना जहूँगा तुम्हारा क्या ख्याल है? वे मसी हैं? इस धर्म गुरु ने यशु को रात्री भोज पर बुलाया यशुन के घर गए और भोजन करने बैठे चलो बच्चो यहां से चले जाओ तुमने सुना नहीं? जाओ पड़े शरारती है यह बच्चे यह यहां क्या कर रही है? मुझे नहीं पता यह कर क्या रही है? यदि यह मनुश्य सच मुझ कोई भविश्यवक्ता होता तो जान लेता कि यह इस तरी कैसी है जो उसे छोड़े है वो जानता कि वो कैसा पाप में जीवन जी रही है मैं जानता हूँ कि यह स्थरी कौन है शिमॉल मैं तुम्हे एक बात बताता हूँ किसी महाजन के दो कर्जदार थे एक पर पांच सो और दूसरे पर पचास रुपए का कर्ज था दोनों ही कर्ज चुकाने की स्थिति में नहीं थे उसने दोनों का कर्ज माफ कर दिया उससे अधिक प्रेम कौन करेगा मरे ख्याल से जिसका अधिक कर्ज माफ हुआ तुमने ठीक कहा इस स्त्री को देखो मैं तुम्हारे घर आया तुमने मुझे पैर दोने के लिए पानी भी नहीं दिया पर इसने आसूंसे मेरे पैर दोकर अपने बालों से पोचा तुमने चुम्बन से मेरा भी नंदर नहीं किया पर जबसे मैं आया हूं तब से इसने मेरे पाउं चुमना न छोड़ा तुमने मेरे सिर पर तेल नहीं मला इसमें मेरे पाँ पर इत्रों रेला है मैं तुमसे कहता हूं के इस इस्त्री का तिदिक प्रेम सिद्ध करता है कि इसके पाप जो बहुत एक शमा हुए पर जिसे थोड़ी ख्रम हमिली वो थोड़ा ही प्रेम करेगा तुम्हारे बाप ख्षमा हुए तुम्हारे विश्वास ने बचा लिया शांती से जाओ